Hello everyone, welcome back to DK education academy. तो कैसे हो आप लोग? आई होप सभी बहुत अच्छे होंगे अपने अपने घरों में। मैं देव कुमार अपने तहे दिल से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल DK EDUCATION ACADEMY में। तो बच्चों आज हम करने वाले हैं बिल्कुल new chapter, chapter third, trigonometric functions, class 11th mathematics. तो बच्चों आपसे यही रिक्वेस्ट है कि इस पूरे चैप्टर को बहुत ही ध्यान से, बहुत ही पेशेंस से आप लोग देखेंगे, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर रहने वाला है ये। तो इसकी अगर इंपॉर्टेंस की बात करें, अगर इसकी इंपॉर्टेंस की बात करें तो बच्चों देखो, एक तो ट्रिग्नोमेट्री जो चैप्टर है क्लास 11th का, वो सबसे ज्यादा वेटेज रखता है, पहली बात। दूसरी बात, इसका सीधा सीधा यूज आप देखेंगे कैलकुलस में, जो आपके क्लास ट्वेल्थ में आने वाली है। और कैलकुलस जो क्लास ट्वेल्थ में आप देखेंगे वो उसकी जो वेटेज रहती है वो अप्रोक्सीमेटली 50% वेट, वेटेज रखता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसका यूज बहुत ज्यादा है, ठीक है ना। तो स्टार्ट करते हैं अपने चैप्टर से, लेकिन बिफोर that हमने ट्रिग्नोमेट्री को कहां पे पढ़ा है उसके बारे में बात करते हैं। तो ऑलरेडी हमने ट्रिग्नोमेट्री को क्लास टेंथ में पढ़ रखा है। क्लास टेंथ में आई थिंक सो के चैप्टर 8 एंड चैप्टर 9 दोनों ट्रिग्नोमेट्री से रिलेटेड थे, तो हमने वहां पे पढ़ा था। लेकिन वहां पे हमने क्या पढ़ा था उस चीज को रिकॉल करना बहुत जरूरी हो जाता है। तो सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा रिकॉल करके बताऊंगा कि वहां पे हमने क्या पढ़ा था, तो आप लोग ध्यान से देखेंगे और वन बाय वन इस चीज को समझेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हमने जो पढ़ा था कहां पे बेटा, टेंथ क्लास में, वो था आपका पहला टॉपिक, जो वेरी फर्स्ट टॉपिक था वो था रेशियोज। तो रेशियो किसे कहते हैं बेटा, सबसे पहले बात करते हैं रेशियो किसे कहते हैं। देखिए रेशियो बेसिकली कुछ और नहीं, एक रिलेशन था किसके बीच में बेटा, राइट एंगल ट्रायंगल की साइड्स और, और एक्यूट एंगल के बीच में। जैसे कि फॉर एग्जांपल ये एक एक्यूट एंगल यानी कि थीटा है, और लेट्स से ये एक राइट ट्रायंगल एबीसी है, ठीक है। तो थीटा के सामने वाली जो साइड होती है उसको हम बेसिकली परपेंडिकुलर कहते हैं, आप जानते हैं, ठीक है। और जो 90 डिग्री के सामने वाली साइड होती है वो हाइपोटेनस कहलाती है, और जो बच जाता है वो बेस होता है ना। तो ओके, यहां तक आपको कोई डाउट नहीं होगा क्योंकि आपने ऑलरेडी पढ़ रखा है, ठीक है, ओके। <clears throat> अब देखिए रेशियोज की अगर मैं बात करूं तो आपने 6 रेशियोज पढ़े थे। पहला बेटा, पहला रेशियो क्या था, पी अपॉन एच, ठीक है। दूसरा रेशियो क्या था, B upon H, and is third P upon B. देखो ना, चेक कर लो, P upon H, B upon H और पी अपॉन बी, इसके अलावा कोई और रेशियो बनता ही नहीं है। हाँ बनते हैं ना, इसके तीन उल्टे भी तो बनते हैं बेटा। तो चौथा रेशियो आपका हो सकता है एच अपॉन में पी, ठीक है। पांचवा रेशियो आपका हो सकता है एच अपॉन में बी, और last one is B upon में पी। चेक कर लो। ओके, अब, अब हुआ यूं, हुआ यूं कि रेशियो के, अ, जिससे कि याद रह सके हमें, इनके नाम दे दिए गए। मैंने नहीं दिए, जिसने भी दिए, लेकिन नाम दे दिए गए। तो इसको हमने नाम दिया साइन थीटा, ठीक है, ये इसका उल्टा था, इसको नाम दिया कॉसेक थीटा। ओके, इसको नाम दिया कॉस थीटा, ये आपका कहलाया इसका उल्टा सेक थीटा, ये आपका बना टेन थीटा और ये इसका उल्टा कॉट थीटा। तो देखिए ये मेरे को ज्यादा डीपली बताने की जरूरत नहीं है, आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, टेंथ क्लास में पढ़ते हुए हैं। अगर नहीं याद है तो एक बार रिकॉल कर लेते हैं। प्यारे बेटे पप्पू हर हर बोल, सोना चांदी तोल, याद है ये वाला फॉर्मूला? बिल्कुल याद होगा जी, ठीक है। ओके, तो देखो एस फोर होता है sine, sine P upon H, आप चेक कर लो। C for cos, cos B upon H, आप चेक कर सकते हैं। T for tan P upon B, और बाकी तो तीनों उल्टे करने हैं। अरे यार इससे इजी क्या होगा। चलिए ठीक है, एक तो आपने ये पढ़ा था, इससे हमने क्या सीखा था, इस रिलेशन से हमने क्या सीखा था, आपको याद होगा। इस रिलेशन से हमने बड़ी बड़ी बिल्डिंग की हाइट्स वगैरह कैलकुलेट करनी सीखी थी, याद है ना? तो बेटा बहुत कुछ सीखा था हमने। तो इन रिलेशन से हम काफी चीजें कैलकुलेट करते हैं ना, जो कि ऑलरेडी आपको पता है, टेंथ क्लास में आपने पढ़ रखी है। लेकिन फर्दर, अ, इसके अपार्ट आपने और क्या पढ़ा था, तो एक तो रेशियो हो गया, <coughs> मैं मार्कर थोड़ा सा चेंज कर लेता हूं। इसके बाद आपने पढ़ा था प्रोडक्ट, प्रोडक्ट ऑफ रेशियोज, है ना, तो उसके बारे में जिक्र कर लेते हैं जब यहां तक आए हैं तो। तो प्रोडक्ट ऑफ रेशियो, ठीक है, तो प्रोडक्ट की बात करते हैं। तो अगर मैं प्रोडक्ट की बात करूं तो देखिए number one, sine theta into cosec theta equal to one होता है। आप चेक कर लो, दोनों को इंटू करूंगा तो एच से एच कटेगा, पी से पी कटेगा, भैया वन ही तो आएगा। जी बिल्कुल। तो इससे बेनिफिट क्या मिला इसको सीखने से? इसको सीखने से हमें साइन का पता चला कि साइन जो है वन अपॉन कॉसेक भी होता है, चेक कर लो, है ना। और सिमिलरली कॉसेक जो है वो वन अपॉन साइन भी होता है। भाई देखो ना, cosec equal to one upon sine तो बनेगा, जी बिल्कुल बनेगा। सिमिलरली जैसे इन दोनों का प्रोडक्ट वन होता है, वैसे इन दोनों का प्रोडक्ट भी वन होता है। तो cos theta into sec theta equal to one, तो इससे भी हमें कॉस थीटा की वैल्यू का पता चलता है कि वन अपॉन सेक थीटा होता है। और same way sec theta is equal to what, one upon cos theta. <coughs> यहां तक आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए, है ना। ओके, अब थर्ड वन इज भाई सिमिलरली टेन और कॉट को भी तो कर सकते हैं। अरे कर सकते हैं जी, tan theta into cot theta क्या होगा बताओ, पी से पी, बी से बी दोनों कट जाएंगे तो वन ही तो आएगा। तो टेन थीटा क्या होगा बेटा, tan theta one upon cot theta होगा। और similarly cot theta equal to what, one upon tan theta.
I am sure यहां तक आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं रही होगी। इसके अलावा आपने और क्या सीखा उसके बारे में भी जिक्र करेंगे। तो भाई जब जिक्र कर रहे हैं तो पूरी तरीके से जिक्र होगा, है ना। तो चलिए ठीक है, अब देखिए यहीं से देखते हैं इसके नीचे से। तो हैशटैग आइडेंटिटीज याद है? बिल्कुल याद होगी बेटा। ओके, नहीं याद है तो इसीलिए तो रिकॉल करा रहा हूं कि आपको याद हो जाए। देखिए पहली आइडेंटिटी आपने जो पढ़ी थी वो थी बेटा sine square theta plus cos square theta equal to one, याद होगी आपको, ठीक है। ओके, तो यहां से बेटा हम साइन स्क्वायर थीटा की वैल्यू फाइंड करते थे one minus cos square theta, check कर लो भाई माइनस का हो जाएगा। और सेम वे कॉस स्क्वायर की भी वैल्यू फाइंड करते थे one minus sine square theta. Okay, आपको अच्छे से याद होंगी, मुझे आप पे पूरा भरोसा है। आगे चलते आगे चलते हैं। तो ये तो एक आइडेंटिटी थी, इसके बाद दूसरी आइडेंटिटी आपने पढ़ी थी कि one plus tan square theta is equal to cot square theta, sorry cot square नहीं, कॉसेक स्क्वायर, सेक स्क्वायर थीटा, मैं भी क्या बोल रहा हूं यार, ठीक है। One plus tan square theta is equal to sec square theta, तो tan square theta equal to what भाई, tan square theta equal to sec square theta minus one, check कर लो, है ना। एंड सेम वे अगर मैं टेन को उधर शिफ्ट कर देता हूं तो क्या बनेगा, sec square minus tan square equal to one, तो क्या बनेगा, sec square theta minus tan square theta equal to one, check कर लो। और एक लास्ट आइडेंटिटी भी आपने पढ़ी थी कि one plus cot square theta equal to cosec square theta, तो one plus cot square theta equal to cosec square theta. तो अगर मैं कॉट स्क्वायर की वैल्यू फाइंड करूं तो क्या बनती है बेटा, cosec square theta minus one, भाई वन उधर जाके माइनस हो जाएगा ना। और सेम वे अगर मैं कॉट को शिफ्ट कर दूं तो cosec square minus cot square equal to one आएगा। तो बेटा यहां पे हमारी एक आइडेंटिटी और बन जाएगी cosec square theta minus cot square theta equal to one. Okay, तो आपने ये सब चीजें पढ़ी हुई हैं, इसके अलावा और भी चीजें पढ़ी हैं, मैं बता रहा हूं, सब्र रखो सब्र रखो। देखिए एक बात आई है, इसका प्रूफ जो है, ठीक है, इसकी डेरिवेशन जो है आइडेंटिटी की, वो मैंने क्लास टेंथ की वीडियो में बताया है, ठीक है। आपको मैं रिकमेंड करता हूं कि आप इंट्रो वीडियो देख सकते हो क्लास टेंथ की, ठीक है ना। तो बाकी तो मैं रिकॉल आपको करा ही रहा हूं। और हाँ एक चीज और, एक चीज और देखिए, इलेवेंथ क्लास में बहुत सारी आइडेंटिटीज हैं, ठीक है। टेंथ क्लास में तो कुछ भी नहीं थी, इलेवेंथ क्लास में बहुत सारी आइडेंटिटीज हैं। तो बेटा इन सब आइडेंटिटीज को याद करने का एक शॉर्ट तरीका मैं आपको बताऊंगा, एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगा जिसमें सिर्फ और सिर्फ मैं आइडेंटिटी पे जोर डालूंगा, आइडेंटिटी को कैसे याद रखें बच्चे वो मैं आपको बताऊंगा। और बहुत इजी तरीका होगा, मैं आपसे प्रॉमिस करता हूं कि आपको कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी। आप देखेंगे कि इलेवेंथ क्लास में बहुत सारी आइडेंटिटीज हैं, लेकिन आप चुटकियों में उनको याद कर लेंगे, ठीक है। लेकिन वो मैं बाद में डालूंगा, ठीक है ना। अभी फिलहाल आप इसको देखिए। तो आपने ये सारी चीजें भी पढ़ी थी। इसके अपार्ट आपने एक चीज और पढ़ी थी, आपको याद होगा, एक नहीं वैसे तो दो चीजें हैं, ठीक है, मैं बताता हूं आपको। देखो आपको याद होगा बेटा आपने ये वाली आइडेंटिटीज भी पढ़ी थी, ठीक है। कौन सी बेटा? जो अपनी उससे रिलेटेड होती है, क्वाड्रेंट सिस्टम से रिलेटेड होती है। तो सम और, और आइडेंटिटीज थी, जैसे कि नंबर वन में आप कह सकते हैं कि sine 90 minus theta equal to cos theta, number two cos 90 minus theta equal to sine theta, number three tan 90 minus theta equal to cot theta, number four cot 90 minus theta equal to tan theta, and fifth is sec 90 minus theta equal to cosec theta, and last one is cosec 90 minus theta equal to sec theta. Okay, आपने ये भी चीज पढ़ रखी है। अच्छा, इसके अपार्ट आपने एक चीज और पढ़ी है, वो है बेटा ट्रिग्नोमेट्री टेबल। तो मैं ट्राई करता हूं कि इसी जगह में वो भी बना दूं। तो ये सारी चीजें जो आपने पढ़ी हैं ये बेटा आपने टेंथ क्लास में पढ़ी हुई हैं, है ना। ये आपने ऑलरेडी टेंथ क्लास में सारी चीजें कर रखी हैं। तो देखिए मैं यहीं पे कोशिश करता हूं, मेरे पे स्पेस थोड़ा सा कम है और इसी स्पेस में मैं ट्राई करूंगा कि आपको सिखा सकूं। तो ये जो पहला होता है बेटा, ये जीरो, थर्टी, फोर्टी फाइव, सिक्सटी और नाइन्टी, बिल्कुल। तो देखिए मैं आपको वन बाय वन बताता हूँ। तो बच्चों ये होता है अपना theta and ratios, theta and ratios. तो थीटा जो है वो आपने पढ़ा है जीरो डिग्री का, थर्टी डिग्री का, फोर्टी फाइव डिग्री का, सिक्सटी डिग्री का and last one is ninety degree का, ठीक है, आपको याद होगा बिल्कुल। और जो आपके रेशियोज हैं वो भी मैं आपको बता देता हूं कौन कौन से आपने पढ़ रखे हैं। थोड़ा सा बस आप पेशेंस रखिए बेटा, आपकी अभी सारी समस्या का समाधान मिलेगा। हाँ जी, तो बच्चों ये लास्ट वाला तो रफ कॉलम है, ठीक है, ओके। अब ये रेड मार्कर का काम कंप्लीट हो गया, इसको रख देते हैं साइड में। हम्म, तो जो रेशियोज हैं वो है साइन थीटा और इसका उल्टा कॉसेक थीटा। उल्टा इसलिए बेटा क्योंकि रिवर्स वैल्यू जो है वो मैं लिखूंगा नहीं, यहीं से आपको अंडरस्टूड है समझा दूंगा मैं, उसका उल्टा कर देंगे तो। और जो सेकंड होता है वो होता है कॉस थीटा, इसका उल्टा सेक थीटा, टेन थीटा और इसका उल्टा कॉट थीटा। ओके, अब इसका भी काम हो गया खत्म। अब देखिए अब आपने क्या करना होता है, इसका वैसे तो आपको सबको याद होनी चाहिए टेबल, बट फिर भी एक इजी तरीका है बनाने का जो मैंने आपको ऑलरेडी कराई होगी। तो देखिए आपने काउंटिंग लिखनी है, कहां से 0 1 2 3 4, ठीक है, 4 तक काउंटिंग लिख दी। अब 4 पे एंड हुआ है, 4 से सबको डिवाइड कर दो, ओके, और सभी पे अंडर रूट लगा दो, ठीक है। अब सभी को सॉल्व करो। अब देखिए 4 से 4 कैंसिल हो गया 1 टाइम्स में, तो स्क्वायर रूट 1 क्या होता है बेटा, 1 ही होता है, तो इसीलिए साइन 90 की वैल्यू आ गई 1, ठीक है। इसको अगर मैं सॉल्व करूंगा तो ये कैंसिल तो नहीं होगा, तो रूट थ्री बाहर भी नहीं आ सकता, तो 3 तो रूट भी रहा, लेकिन 4 का 2 बाहर आ गया। तो बेटा साइन 60 की वैल्यू हमें पता चल गई रूट थ्री बाई टू। अगर मैं कॉसेक की बात करूं तो कॉसेक इसका उल्टा है, यानी कि two by root three. Similarly इसकी बात करें तो इसका उल्टा क्या होगा, 1 का उल्टा 1 ही तो होगा, तो कॉसेक 90 की वैल्यू भी 1 है, है ना। ओके, अगर मैं इसकी बात करूं तो ये कैंसिल हो जाता है 2 टाइम्स में, तो 1 तो रूट से बाहर आ गया 1 में, लेकिन 2 रूट से बाहर नहीं आ सकता, तो इसीलिए साइन 45 की वैल्यू 1 अपॉन रूट टू। और इसकी बात करें तो 1 भी बाहर आ गया, 4 का 2 भी बाहर आ गया, तो साइन 30 की वैल्यू 1 बाई टू और कॉसेक 30 की वैल्यू उल्टी यानी कि 2 बाई 1 that is 2। इसकी बात करें तो बेटा 0 बाई 4 यानी कि 0, 0 का स्क्वायर रूट भी 0। और अगर मैं इसकी उल्टी की बात करूं तो 1 अपॉन 0 अनडिफाइंड यानी कि नॉट डिफाइंड, है ना। ओके, तो I am sure sign और कॉसेक की आपको समझ में आई होगी। अब आपने रिवर्स एंट्री करनी है, जो सबसे लास्ट में वो सबसे पहले, सेकंड लास्ट में जो वो सेकंड नंबर पे, सिमिलरली थर्ड लास्ट में थर्ड नंबर पे, एंड सो ऑन, ये यहां पे आ गया। ओके, अब देखिए ये आपको क्या मिला बेटा, कॉस और सेक की वैल्यू, यानी कि कॉस 0 1 होता है, सेक 0 इसका उल्टा 1 होगा, है ना, और कॉस 30 रूट थ्री बाई टू होता है, लेकिन सेक 30 टू बाई रूट थ्री होगा, एंड सो ऑन। क्लियर है? उम्मीद करता हूं बात समझ में आ रही होगी। और सेक 90 पे अनडिफाइंड हो जाता है क्योंकि 0 अपॉन में जाएगा रिवर्स करने पर, है ना। अब टेन, टेन बेटा आपने ऑब्जर्व किया होगा या आपको ऑलरेडी पता होगा, मैं यहां पे लिखना भूल गया हूं कि टेन जो है आप देखेंगे कि इन दोनों को डिवाइड करने से टेन मिलता है। देखो ना, एच से एच कट गया तो पी अपॉन बी तो बचा, पी अपॉन बी तो टेन होता है। तो बेटा टेन थीटा का जो कॉलम है वो बहुत ईजी है, आपके पास साइन भी है कॉस भी है, दोनों को डिवाइड कर दो आपका टेन आ जाएगा। तो जीरो को वन से डिवाइड करो तो जीरो आएगा, इसको इससे डिवाइड करो टू से two cancel, one upon root three बचा, इसको इससे डिवाइड करके वन आ गया, इसको इससे डिवाइड करके रूट थ्री आया खाली, अपॉन में वन लगाने की जरूरत नहीं, ये अनडिफाइंड हो गया, चेक कर लो। और अगर आप इसकी उल्टी करोगे वैल्यू तो आपको कॉट की वैल्यू मिल जाएगी। तो उम्मीद करता हूं ये सब चीजें आपने ऑलरेडी टेंथ क्लास में पढ़ रखी थी और आपको बखूबी बहुत अच्छे से समझ में भी आ गई होंगी, ठीक है। आप अब आपका काम सिर्फ इतना है, यहां तक आपको रिकॉल कराना था, टेंथ क्लास से रिलेटेड था। अब हम बात करने वाले हैं इलेवेंथ क्लास की। तो before that pause the video to note it down, जल्दी से वीडियो पॉज।
तो बच्चों देखते हैं अब 11th क्लास का very first topic, that is angle measurement. अब एंगल मेजरमेंट, देखिए एंगल को हम कैसे मेजर करते हैं। तो अगर एंगल को हम कैसे चलते हैं बेटा, एंटी क्लॉकवाइज, यानी ये क्लॉक इस डायरेक्शन में जाते हैं, हम इस डायरेक्शन में अगर जाते हैं एंटी क्लॉकवाइज, दैट इज इस डायरेक्शन में, तो जो एंगल हमें मिलता है वो क्या कहलाता है बेटा, पॉजिटिव। कौन सा एंगल मिलता है हमें, पॉजिटिव एंगल मिलता है। सिमिलरली अगर हम क्लॉकवाइज जाते हैं यानी कि इस तरीके से, तो जो हमें एंगल मिलता है वो क्या मिलता है बेटा, नेगेटिव एंगल। नहीं समझ में आया, नहीं समझ में आया, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं। देखिए सबसे पहले तो हमें एक बात समझनी पड़ेगी, आ, मैं बताता हूं आपको।
ये आपकी इनिशियल साइड है, ये आपकी क्या है बेटा, इनिशियल साइड है। इस पे मैं आपसे कहता हूं कि 60 डिग्री का पॉजिटिव एंगल बनाओ, ये इनिशियल साइड है, तो हम कैसे बनाएंगे बेटा, ऊपर की तरफ बनाएंगे, यानी कि एंटी क्लॉकवाइज बनेंगे। तो ये आपका 60 डिग्री का पॉजिटिव एंगल बनेगा, ठीक है। ये इनिशियल साइड है और ये जो आपकी साइड है ये इसको कहेंगे हम टर्मिनल साइड, ठीक है। तो ये जो एंगल बना है ये पॉजिटिव बना है, ठीक है। अब इसी इनिशियल साइड पे अगर मैं आपसे कहूं कि नेगेटिव 60 डिग्री एंगल बनाओ, माइनस में 60 डिग्री एंगल बनाओ, तो आप इसमें नीचे की तरफ एंगल बनाएंगे कुछ इस तरीके से, यानी कि क्लॉकवाइज, ठीक है। तो ये जो एंगल बनेगा ये 60 डिग्री नेगेटिव होगा, ठीक है। कैसे होगा बेटा, 60 डिग्री नेगेटिव होगा। तो I am sure आपको ये बात अच्छे से समझ में आ गई होगी। और ये जो होता है बेटा इसको वर्टेक्स कहते हैं, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे बता भी रखा है, टर्मिनल साइड हो गई, ये इनिशियल साइड हो गई, और ये जो एंगल बना है ये कैसे बना है, एंटी क्लॉकवाइज। तो एंटी क्लॉकवाइज जितने भी एंगल बनते हैं वो पॉजिटिव एंगल होते हैं, और जो क्लॉकवाइज एंगल बनते हैं वो नेगेटिव एंगल बनते हैं। तो I am sure आपको बात समझ में आई होगी। अब जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे कहूँ कि 360 डिग्री का एंगल बनाओ, आ, कैसे बनाओगे बेटा, कैसे, पॉजिटिव, ठीक है, पॉजिटिव 360। तो आप इसको यूं करके यूं बनाओगे, यूं करके यूं, तो ये आपका पॉजिटिव एंगल बन गया। लेकिन अगर मैं आपसे माइनस में 360 कहता तो आप यहां से यूं बनाते हैं, ठीक है, यानी कि क्लॉकवाइज बनाते हैं। तो I am sure आपको बात समझ में आ रही होगी और इसमें कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं है। अभी हमने इससे रिलेटेड बहुत काम करना है तो आपको डेफिनेटली समझ में आएंगी चीजें। बाकी अभी आपका काम सिर्फ इतना है कि वीडियो पॉज करके नोट कीजिए। फिर तो बच्चों अब हम देखते हैं यूनिट ऑफ एंगल मेजरमेंट। तो अब जो हमारा टॉपिक है वो है यूनिट ऑफ एंगल मेजरमेंट। तो हमने एंगल मेजरमेंट जो अभी देखा तो बेसिकली उसमें हमने ये देखा कि एंगल दो टाइप्स के हो सकते हैं, एक तो नेगेटिव एंगल हो सकता है, एक पॉजिटिव एंगल। तो जो पॉजिटिव एंगल होता है वो एंटी क्लॉकवाइज होता है, जो नेगेटिव एंगल होता है वो क्लॉकवाइज होता है, है ना। तो ये बात हमने सीखी। अब इनकी एंगल की यूनिट कौन कौन सी हो सकती है, देखिए जो आपके कोर्स में है वो हमारे पास दो तरीके की यूनिट है, एक तो इन डिग्री जो आप अभी तक पढ़ते हुए आए हो और एक है इन रेडियन, ठीक है। तो रेडियन की हम बात बाद में करेंगे, पहले हम डिग्री वाली बात समझते हैं। तो देखिए एक काम करते हैं, आप एक बात आइए, एक बड़ा सा सर्कल लेते हैं, बड़ा सा मतलब खूब बड़ा सा सर्कल ले लेते हैं लाइक this, ठीक है। I hope कि आपको दिख रहा हो। आ, इसको चलो मैं थोड़ा सा ओवरलैप करा के, हाँ ठीक है, अब आपको दिख रहा होगा, ये इसका सेंटर हो गया, ठीक है। अब देखिए एक सर्कल को हमने क्या किया कि 360 इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लिया, ठीक है। क्या किया हमने कि इसको 360 इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लिया इस तरीके से, ठीक है। आप देख सकते हैं बेटा कुछ इस तरीके से मान लेते हैं, है ना, कि 360 पार्ट में हमने डिवाइड कर लिया। अब एक बात बताइए मेरे को, एक छोटी सी बात बताइए, जब एक कंप्लीट रेवोल्यूशन बनता है तो कितने डिग्री का एंगल होता है बेटा?
कितने डिग्री का एंगल होता है आपको अच्छे से पता है, 360 डिग्री का एंगल होता है। ये हम शुरू से पढ़ते हुए आ रहे हैं कि कंप्लीट रेवोल्यूशन जो है वो 360 का एंगल हमें देता है, तो इसमें कोई डाउट नहीं है। तो one complete revolution is equal to 360 degree, ये हमें 360 डिग्री देता है। ओके, लेकिन वन डिग्री, अगर मैं एक डिग्री की बात करूं तो यार एक बात हो, अगर मैं इसमें से एक डिग्री निकालूं, भाई मैंने ये क्या करा कि 360 पार्ट में डिवाइड किया था, यानी कि ये एक डिग्री हो गई, ये भी एक डिग्री है, ये भी एक डिग्री है, ये भी, ऐसे करके ये 360 है ना, तो यानी कि ये वन, ये वन, ये वन, तो एक डिग्री की अगर मैं बात कर रहा हूं तो देखो ना 360 डिग्री जो थी वो कितना था, एक रेवोल्यूशन था, इक्वल टू वन रेवोल्यूशन था, ठीक है। तो अगर मैं एक डिग्री की बात कर रहा हूं तो बेटा ये डिवाइड में नहीं आएगा। अगर मैं वन डिग्री की बात करूंगा तो भैया one upon three sixty eighth rotation नहीं आएगा, चेक कर लो। तो यही बात मैंने बोली कि one degree equal to rotation of one by three sixty eighth of a complete revolution. तो कंप्लीट रेवोल्यूशन का वन बाय थ्री सिक्सटी एथ, ठीक है। I am sure आपको बात कुछ हद तक तो समझ में आई होगी। जाहिर सी बात है, अगर मैं इसके एक पार्ट की बात कर रहा हूं तो मैं कैसे कैलकुलेट करूंगा बेटा, एक डिग्री को मैं कैसे कैलकुलेट करूंगा कि पूरे कंप्लीट रेवोल्यूशन का थ्री सिक्सटी से डिवाइड कर दूंगा भाई, जाहिर सी बात है ना। ओके, तो I am sure आपको ये बात समझ में आ गई होगी। ओके, अब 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 क्वेश्चन ये हुआ कि सर क्या इतना इनफ है? नहीं भैया, इतना इनफ नहीं है, इसके आगे दिक्कतें हैं। दिक्कतें क्या हैं कि यार कई बार ऐसा होता है कि हमें डिग्री से भी छोटे उसमें जाना पड़ता है। क्यों जाना पड़ता है? क्योंकि बेटा अगर ये सर्कल और बड़ा है तो बेटा मैं इसको 360 पार्ट्स में मैंने डिवाइड किया है, अब जो एक पार्ट है उसको भी मैं फर्दर डिवाइड कर सकता हूं। तो मैंने इसको फर्दर डिवाइड किया 60 पार्ट में, 60 पार्ट्स में, ऐसे करके। कितने पार्ट्स में बेटा मैंने डिवाइड किया एक पार्ट को? 60 पार्ट में मैंने इस पार्ट इसको डिवाइड किया, ठीक है। अभी ये छोटा है तो आपको लग रहा है कि सर 60 पार्ट नहीं बन सकते, लेकिन अगर ये सर्कल बड़ा होता तो डेफिनेटली 60 पार्ट्स में ये डिवाइड हो जाता, ठीक है। तो मैंने इसको फर्दर डिवाइड कर दिया 60 पार्ट में। तो मैंने यहां पे देखा कि एक डिग्री बराबर 60 पार्ट बन रहे थे, है ना। तो एक डिग्री बराबर 60 पार्ट्स को हमने क्या किया बेटा, 60 मिनट्स। तो एक degree is equal to 60 minutes. Is it clear और नॉट? बेटा बिल्कुल क्लियर होना चाहिए, ठीक है। अब आप कहोगे सर 60 मिनट कहीं घड़ी वाला कॉन्सेप्ट तो नहीं है? कह सकते हो आप वही वाला कॉन्सेप्ट है, कह सकते हो आप वही वाला कॉन्सेप्ट है। तो one degree is equal to 60 minute. अब 60 मिनट को हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं डैश लगा के, तो ये 60 मिनट, तो one degree equal to 60 minute. Similarly similarly अब ये जो आप एक मिनट देख रहे हो ना, एक मिनट को भी मैंने अगेन 60 पार्ट में डिवाइड कर दिया। ये देखो ना, अब यहाँ पे बहुत छोटा पड़ रहा है तो मैं इसलिए डिवाइड करके शो नहीं कर पाऊंगा आपको, लेकिन मान लो कि ये एक मिनट कुछ इतना बड़ा बना है, इतना बड़ा, इसको भी मैंने फर्दर 60 पार्ट में डिवाइड कर दिया। कितने पार्ट्स में डिवाइड कर दिया बेटा? 60 पार्ट्स में इसको मैंने डिवाइड कर दिया। तो अब मिनट से यूनिट कहां पे जाएगी? सेकंड में जाएगी, जाहिर सी बात है भाई सेकंड में जाएगी। तो one minute is equal to 60 second, और इसको हम किस तरीके से लिख सकते हैं? इस तरीके से कि one minute equal to 60 second. Second को हम डबल डैश से डिनोट करते हैं। और I am sure कि आपको ये बात समझ में आ गई होगी।
देखो आ तो जानी चाहिए, लेकिन अगर फिर भी नहीं आई है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि वीडियो को थोड़ा सा रिवाइंड करके दोबारा देखें और थोड़ा धैर्य रखें, आपको समझ में आएगा। ठीक है, अभी फिलहाल के लिए वीडियो पॉज करके नोट कीजिए, फिर देखते हैं। तो बच्चों अब देखते हैं दूसरी मेजरमेंट जो होती है एंगल की, वो क्या होती है? वो होती है बेटा रेडियन। ठीक है, पहले हमने सीखी डिग्री जो कि आप ऑलरेडी देखते हुए आ रहे हैं, अब दूसरी जो होती है वो होती है रेडियन। देखिए इसको समझने के लिए एक छोटा सा सर्कल बना लेना चाहिए, ठीक है, जिसको कहते हैं यूनिट सर्कल। क्या कहते हैं बेटा? Unit circle. Unit circle इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये एक यूनिट का सर्कल होता है, इसकी जो रेडियस होती है वो एक यूनिट होती है। अब यूनिट कुछ भी हो सकता है, सेंटीमीटर, मीटर, इधर कुछ भी हो सकता है ना। तो जो इसकी रेडियस है वो कितनी है बेटा? वन यूनिट है। ठीक है, ओके। अब देखिए जितनी ये आप देख रहे हैं रेडियस, उतनी ही मैं लेंथ यहां से ले लूं, जितनी ये रेडियस है उतनी ही मैं ये आर्क की लेंथ ले लूं। लेट सपोज यहां तक आ जाएगी मान लो, तो ये लेंथ कितनी आ गई बेटा? ये लेंथ भी आ गई वन यूनिट। तो लेंथ ऑफ आर्क कितनी आ गई बेटा? वन यूनिट। ओके, अच्छा, तो इस पे जो आपका एंगल बनेगा सेंटर पे वो क्या कहलाएगा बेटा? वो कहलाएगा वन रेडियन। वो क्या कहलाएगा? One radian. इसको थोड़ा सा मैं हटा दूं, ये यहां पे लिख देता हूं वन यूनिट, थोड़ा सा छोटा, और ये यहां पे लिख देता हूं वन रेडियन। अच्छा, रेडियन को हम कैसे डिनोट करते हैं? छोटा सा पावर में ना सी लगा देते हैं, ठीक है, one radian. Okay, same way, same way, अब ये पॉजिटिव डायरेक्शन में था, यानी कि एंटी क्लॉकवाइज मैंने बताया, तो ये क्या बना बेटा? पॉजिटिव वन रेडियन बना। सिमिलरली सेम वे अगर मैं यहां पे लेंथ ले लेता वन यूनिट की, तो बेटा जो एंगल बनता हमारा कुछ ये वाला एंगल, वो कौन सा बनता बेटा? वन रेडियन का, बट ये एंगल जो बनता वो नेगेटिव एंगल बनता। तो I am sure आपको ये बात भी आ, कोई डाउट नहीं रहा होगा इसमें, ये पॉजिटिव है ये नेगेटिव है, ठीक है, ओके। अब देखिए यहां पे लिख दें ये क्या है बेटा, लेंथ ऑफ आर्क कितनी बेटा, वन यूनिट। ओके, आप एक बात याद रखेंगे रखेंगे यहाँ पे, वो क्या है कि यूनिट सेम होनी चाहिए। अगर इसकी रेडियस सेंटीमीटर में है तो ये लेंथ भी सेंटीमीटर में होगी, और अगर ये मीटर में है तो ये लेंथ भी मीटर में होगी। तो I am sure आपको इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब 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 एक बार समझते हैं एनसीईआरटी क्या कहती है। तो एनसीईआरटी कहती है वन रेडियन, यानी कि एक रेडियन जो होता है वो क्या होता है बेटा, angle subtended by an arc. Angle जो सबटेंड हुआ है किसके द्वारा, बाय एन आर्क, आर्क के द्वारा, of unit length of at centre of unit length. कितनी लेंथ लेके बेटा, यूनिट लेंथ ली हमने at centre of unit circle, unit circle में, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये बात हजम हुई होगी, समझ में भी आई होगी, ठीक है। आप फटाफट से वीडियो पॉज करके नोट कीजिए, फिर देखते हैं फर्दर आगे।
बच्चों यहाँ पे थोड़ी सी जगह है और मेरे को कुछ पॉइंट्स भी बताने थे, तो इसीलिए मैंने यहीं पे कंटिन्यू करना चाहा। देखिए अभी हमने जो पढ़ा था वो वन रेडियन इक्वल टू पढ़ा था। तो वन रेडियन बेसिकली हमने ये सीखा कि अगर हम यूनिट रेडियन का सर्कल लेते हैं, यूनिट रेडियस का सर्कल लेते हैं जहां पे लेंथ भी हम यूनिट ही लेते हैं, ठीक है, तो उसके बिटवीन जो एंगल बनता है वो हमारा वन रेडियन कहलाता है ना, ये हमने सीखा था। ओके, अब देखो हमने ये सीख लिया कि वन यूनिट पे जो लेंथ, वन यूनिट जो हमने लेंथ ली थी आर्क की, उससे हमारा वन रेडियन एंगल मिला था। तो बेटा टू यूनिट पे टू रेडियन मिलेगा, जाहिर सी बात है। पाई रेडियन पे, सॉरी पाई यूनिट पे पाई रेडियन मिलेगा, टू पाई यूनिट पे टू पाई रेडियन मिलेगा। इसमें आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए भैया। अब सीधी सी बात है ना, देखो ना, एक यूनिट पे एक, एक रेडियन का मिल रहा था। अगर मैं यहाँ पे इसको मान लो कि इस लेंथ को एक यूनिट और आगे बढ़ा देता, लेट सपोज यहां तक ले आता है ना, ये भी एक यूनिट हो जाता, तो बेटा ये कुल मिला के यहां से यहां तक अगर मैं देखूं, यहां से लेकर के यहां तक देखूं तो ये दो यूनिट हो गया। तो ये जो एंगल बन रहा है ये भी बेटा वन रेडियन का बनता, ठीक है। लेकिन अगर मैं ओवरऑल पूरा एंगल देख रहा हूं यहां से यहां तक, ये, ये वाला एंगल, तो ये टू रेडियन का नहीं हो गया, है ना। तो सेम वे अगर मैं पाई रेडियन पे लेता, ठीक है, सॉरी पाई यूनिट लेता तो पाई रेडियन बनता, और टू पाई यूनिट लेता तो टू पाई रेडियन बनता। इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको, I am sure कि नहीं हुआ होगा। अब देखो एक बात समझ में आती है, यहां से, यहां से एक बात समझ में आती है। अब वो बात समझाने के लिए मेरे को थोड़ा सा यहां पे आना पड़ेगा। आप एक बात आओ, एक बात आओ, length of arc of a complete revolution, अगर मैं कंप्लीट रेवोल्यूशन की बात करूं तो बेटा उसकी जो लेंथ होगी वो सरकमफ्रेंस के इक्वल नहीं होगी। भाई सरकमफ्रेंस ही तो होती है पूरी, कंप्लीट रेवोल्यूशन आपको सरकमफ्रेंस ही ना देगा। तो सरकमफ्रेंस, और सरकमफ्रेंस आपने पढ़ा है कि टू पाई आर होता है, जी बिल्कुल टू पाई आर होता है। अब आर जो है यहां पे वो है वन यूनिट, है ना, तो भैया ये टू पाई यूनिट हो गया, क्योंकि आर की वैल्यू अगर मैं वन पुट करता हूं और वन को टू पाई से इंटू करूं तो टू पाई यूनिट ही तो आएगा। तो टू पाई यूनिट क्या आ गया, चेक कर लो, सरकमफ्रेंस आ गया। टू पाई यूनिट क्या आ गया, सरकमफ्रेंस आ गया। लेकिन टू पाई यूनिट पे जो आपका एंगल मिल रहा था, जो आपका एंगल मिल रहा था वो 360 डिग्री मिल रहा था। वो क्या मिल रहा था, 360 डिग्री में। भैया कंप्लीट रेवोल्यूशन हम जानते हैं ना, कंप्लीट रेवोल्यूशन जो है 360 डिग्री का एंगल देता है। तो यहां से एक, यहां से एक चीज ऑब्जर्व करी हमने, क्या ऑब्जर्व करी कि 360 डिग्री पे टू पाई रेडियन होता है। देखो ना सरकमफ्रेंस आपने देखा ना टू पाई यूनिट आ रहा है, तो टू पाई रेडियन जो आ रहा है वो 360 डिग्री पे आ रहा है। I am sure आपको बात समझ में आई होगी। तो यहां पे हमने लिखा है वन कंप्लीट रेवोल्यूशन, तो इसको हम कंप्लीट रेवोल्यूशन ही तो कहते हैं। टू पाई को क्या कहते हैं बेटा, कंप्लीट रेवोल्यूशन है ना, I am sure आपको बात समझ में आ रही होगी। तो वन कंप्लीट रेवोल्यूशन जो कि देता है 360 डिग्री, और 360 डिग्री इक्वल टू रेडियन में हम कैसे लिखेंगे बेटा, रेडियन में हम इसको लिख सकते हैं 2 पाई रेडियन, ठीक है। तो ये आपने सीख लिया, ये I am sure आपको बहुत अच्छे से समझ में भी आ गया होगा। अब आप वीडियो को पॉज करके नोट कीजिए, फिर आगे देखो बच्चों एक छोटी सी चीज और समझते हैं। Relation between R L and theta, R for radius, L for length of arc और थीटा आप जानते ही हैं, ठीक है, ओके। तो इनके बीच में एक रिलेशन होता है, वो क्या होता है उस चीज को समझते हैं। देखो अभी अभी हमने ये सारी चीजें समझी, बहुत अच्छे से समझी। हमने देखा कि जितने रेडियस होगी, ठीक है, जितनी रेडियस होगी, ध्यान से समझना, जितनी रेडियस होगी उतनी हमने लेंथ लेनी थी, तो हमारे को जो एंगल मिल रहा था वो कितना मिल रहा था बेटा, 1 रेडियन का मिल रहा था। लेकिन ये जरूरी तो नहीं है बेटा कि हमेशा ये और ये सेम ही हो। भाई ऐसा हो सकता है ना कि किसी केस में रेडियस अलग है और लेंथ अलग है, तो इन that case आपको एंगल क्या मिलने वाला है, हम ये चीज के लिए बात करते हैं। तो अभी अभी इस रिलेशन से ही इसको समझते हैं। देखो जो हमने देखा वो हमने क्या देखा था कि जब 1 यूनिट थी रेडियस और लेंथ भी कितनी थी बेटा आपकी सेम ही थी 1 यूनिट की, तो आपको एंगल जो मिला था वो थीटा मिला था, है ना। लेकिन ये कब मिला था, जब आपका ये दोनों सेम था तब 1 मिला था। अगर ये डिफरेंट हैं, दोनों अलग-अलग हैं, तो क्या होगा, तो हमें थीटा कितना मिलेगा। तो देखो ये चीज हम कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं कि theta equal to L upon में आर। देखो ध्यान देना बेटा, theta equal to L upon में आर. नहीं समझ में आया, नहीं समझ में आया, देखो मैं बताता हूं, मैं बताता हूं आपको। अगर एल 1 यूनिट थी और आर भी आपकी 1 यूनिट थी, तो आपका थीटा भी तो बेटा 1 रेडियन ही आया था, कैंसिल करके 1 ही तो आया था, चेक कर लो। तो कहने का मतलब यह है कि इसी रिलेशन से हमें एक चीज समझ में आई कि अगर ये डिफरेंट होंगे तो हम कैसे थीटा कैलकुलेट कर सकते हैं। तो बेटा हमारे पास एक रिलेशन आ गया कि theta equal to L upon R होता है। आप कहोगे सर नहीं समझ में आ रहा अभी भी, देखो एक एग्जांपल लेके समझते हैं। लेट सपोज कि ये एक सर्कल है, इसमें रेडियस मान लेते हैं कि 2 यूनिट है, ठीक है, और ये जो लेंथ आप देख रहे हैं ये लेंथ मैंने मान ली कि 3 यूनिट की मैंने लेंथ ऑफ आर्क ली है। तो ये वाला एंगल आपने बताना है कि ये वाला एंगल कितना होगा, तो ये वाला एंगल कितना होगा, तो theta is equal to L upon R. L कितना है बेटा 3 और आर कितना है 2, तो कितना आ गया बेटा 1 पॉइंट समथिंग है ना, 1.2 समथिंग। तो इस तरीके से हम, अ, कैलकुलेट कर सकते हैं। तो समझ में आया, I am sure आपको समझ में आ गया होगा, इसमें भी कोई डाउट नहीं रहा होगा। तो ये कितना आ गया बेटा 1.5 समथिंग आ गया है ना, ओके। तो एक रिलेशन हमें मिल गया theta is equal to L upon R, या फिर दूसरे शब्दों में हम एल को भी कह सकते हैं कि L is equal to R theta, है ना, थीटा इंटू आर या फिर आर थीटा।
तो ये भी हम कह सकते हैं, ठीक है। अब आप इसको भी नोट कीजिए, आगे बात करते हैं हम relation between radian and real numbers की।
देखिए बच्चों फिर देखो।
तो वैसे तो कोई खास रिलेशन होना बनता भी नहीं है, रियल नंबर रियल नंबर है और रेडियन रेडियन है, बट फिर भी देखो। अच्छा, इससे पहले मैं आपको एक चीज बताना भूल गया था कि इस वाले रिलेशन में आप याद रखना कि एल और आर जो है वो सेम यूनिट के होने चाहिए। सेम यूनिट यानी कि सेंटीमीटर तो सेंटीमीटर, मीटर तो मीटर, किलोमीटर तो किलोमीटर। तो L and R both should be in same unit, ठीक है। अच्छा, अब इसकी रिलेशन की बात करते हैं। देखो हमने क्या किया है, फिर से एक यूनिट रेडियस का सर्कल लिया है, ठीक है। यूनिट रेडियस का हमने एक सर्कल लिया और ये आप देख सकते हैं, ये बेटा एक स्केल समझ लो, ये एक स्केल है, मान लेते हैं कि एक स्केल है। ये बेटा वन यूनिट है तो ये भी वन यूनिट है, सेम ये भी वन यूनिट है, मतलब ये टू यूनिट हो गई, सेम ये माइनस में और ये टू यूनिट हो गई, है ना। अब मैंने इसको क्या किया कि इसको इसके कॉरस्पॉन्डिंग फोल्ड किया, इस पे इस पे फोल्ड किया। तो जब मैं इसको इस पे फोल्ड करूंगा तो जाहिर सी बात है, आप ध्यान देंगे इस बात पे कि ये जो है ये यहां पे कहीं पे गिरेगा और ये जो है फोल्ड होके यहां पे कहीं पे गिरेगा, है ना। तो ये वाला जो एंगल आपको मिलेगा, आप जानते हैं बेटा कितना मिलेगा, वन रेडियन का। और ये वाला जो एंगल मिलेगा पूरा का पूरा, ये कितना मिलेगा, टू रेडियन का। यहां तक आप बिल्कुल अच्छे से जानते हैं और आपने अच्छे से पढ़ रखा है। अच्छा, कभी आपने देखो एक डाउट रहता है बच्चों के मन में, क्या डाउट रहता है कि इस चैप्टर में ना आप देखेंगे अभी आगे, वैसे तो अभी मैंने बताया नहीं ये बात आपको, आप आगे देखेंगे तो बच्चों के मन में ना ये डाउट रहता है कि क्या सर पाई जो है वो 360 होता है या फिर पाई जो है वो 3.14 होता है, ये बच्चों के मन में डाउट रहता है। ओके, अब इस डाउट को भी थोड़ा सा क्लियर कर लेते हैं जब इस चीज का जिक्र हो रहा है तो। अब देखिए, आप ध्यान देना बेटा मेरी बात को समझना, जैसे वन यूनिट यहां पे गिरा, टू यूनिट यहां पे गिरा, वैसे थ्री यूनिट यहां पे कहीं पे गिरता। भाई अगर थ्री यूनिट होता तो वो यहां पे कहीं पे गिरता, ए, यहां पे कहीं पे गिरता। सिमिलरली 3.14 होता तो इससे थोड़ा सा आगे गिरता, मतलब समवेयर यहां पे कहीं पे गिरता। और जब आप ये वाला एंगल देखते तो ये बेटा एक स्ट्रेट लाइन मिलता हमें। कैसा एंगल मिलता है, एक स्ट्रेट लाइन मिलता। आप देख सकते हैं बेटा ये कितनी लेंथ पे गिरा है, ये लेंथ है 3.14 पे। तो 3.14 पे हमें कैसा एंगल मिला, 180 डिग्री का एंगल मिला। चेक कर लो, ओ वाह, ये क्या चीज बता दी बेटा, ध्यान दो, आपको ध्यान दो कि 180 डिग्री का एंगल मुझे कहां पे मिला है, 3.1 रेडियन पे। तो जाहिर सी बात है कि जो एंगल बन रहा होगा ये 3.1 रेडियन बन रहा होगा। यानी कि एक बात समझ में आ गई कि 180 डिग्री बराबर 3.1 रेडियन होता है। तो अभी आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा कि सर पाई को, सॉरी पाई को मैंने 360 गलती से लिख दिया था, 180 लिखना था यहाँ पे, कि पाई को 180 कहते हैं या फिर 3.14 दैट इज बाईस अपॉन सात कहते हैं ना, 22/7 कहते हैं। तो I am sure ये बात समझ में आई होगी। पाई को 180 डिग्री कहते हैं कब, जब हम एंगल को मेजर कर रहे हैं इन डिग्री, लेकिन वहीं पे हम पाई को 3.14 फोर भी कहते हैं। बट कब? जब हम एंगल को मेजर कर रहे हैं इन रेडियन, चेक कर लो। तो बेटा दोनों का मतलब सेम है, बट अलग अलग था। क्यों क्यों अलग अलग था? क्योंकि उनकी मेजरमेंट अलग तरीके से हो रही थी, एक की डिग्री में हो रही थी, एक की रेडियन में हो रही थी। तो उम्मीद करता हूं ये चीज भी आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी। बट अभी भी एक चीज समझ में नहीं आई आपको, वो क्या कि सर आप बात तो कुछ और कर रहे थे, आप बता कुछ और रहे हो। आप बात तो कर रहे थे relation between radian and real number की, तो इन दोनों में क्या रिले, रिलेशन होता है, किसमें बेटा? रियल नंबर में और रेडियन में। तो देखो ना, आप देखो ना ध्यान से, ये रियल नंबर ही तो है, नंबर लाइन पे प्लॉट हो रखे हैं, और ये जो है ये रेडियन है। तो बेटा कुछ भी रिलेशन नहीं होता। देखो ना, one radian equal to one real number होता है, two radian equal to two real number ही तो आ रहा है, सिंपल ही तो है, तो कुछ नहीं है अलग। देखो रियल नंबर एन, जब रियल नंबर एन होगा तो क्या देगा, is given giving us n radian, तो वो एन रेडियन देगा, जाहिर सी बात है भैया। 3.14 जब हमने ली थी तो उसने रेडियन में 3.14 ही तो दिया था हमें एंगल, ठीक है। तो दूसरा, real number and radian have same magnitude, ये कुछ अलग नहीं देते, सेम मैग्नीट्यूड देते हैं। मैग्नीट्यूड समझते हो ना, मतलब मैग्नीट्यूड मतलब किसी भी चीज का एक आ, कैसे समझाऊं, फॉर एग्जांपल डिस्टेंस ले लो, एक डिस्टेंस कह लो, है ना, ठीक है, सेम मैग्नीट्यूड। और दूसरा आ, अगला क्या है, real number and radian will be considered same. तो रियल नंबर और, और रेडियन को हम सेम कंसीडर्ड करते हैं। तो I am sure अब आपको कुछ हद तक बातें क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। अब आप फटाफट से वीडियो को पॉज करके इतना नोट कीजिए, फिर आगे बच्चों अभी तक हमने जितना भी पढ़ा थोड़ा सा उसका ओवरव्यू कर लेते हैं। तो हमने क्या पढ़ा, एंगल मेजरमेंट, जिसमें हमने क्या पढ़ा था बेटा, एक एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, और एक क्लॉकवाइज। जब हम क्लॉकवाइज चलते हैं तो नेगेटिव एंगल, जब हम एंटी क्लॉकवाइज चलते हैं तो पॉजिटिव एंगल, ठीक है। अब एंगल की जो मेजरमेंट होती है, यानी कि यूनिट ऑफ एंगल मेजरमेंट, वो किस तरीके से, उसकी यूनिट क्या होती है, तो उसको किस यूनिट में मापा जाता है, है ना। तो उसके दो यूनिट है बेटा, एक डिग्री और एक रेडियन। तो हमने डिग्री में पढ़ा और डिग्री आपको बहुत अच्छे से पता भी है, है ना। अब रेडियन की बात करें तो रेडियन थोड़ा सा नया था, लेकिन उसके लिए भी हमने आपको बहुत अच्छे से यूनिट रेडियस का सर्कल लेके भी समझाया, बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश की। और, और इसके साथ साथ हमने कुछ चीजें भी ऑब्जर्व की, ठीक है, कुछ चीजें भी ऑब्जर्व की। अब आप कहोगे सर वो क्या चीजें थी, एक बार थोड़ा सा रिकॉल करा देते तो अच्छा रहता। चलिए ठीक है, हम आपको रिकॉल कराने की कोशिश करते हैं। तो हमने देखा था कि 360 डिग्री बराबर 2 पाई रेडियन हमने देखा था, आपको याद होगा, हमने ये चीज देखी थी, ठीक है। तो अब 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 एक डिग्री बराबर क्या देखा था हमने भाई, एक डिग्री बराबर 60 मिनट देखा था, आपको याद हो तो। तो 60 मिनट बराबर क्या देखा था, यानी कि एक मिनट बराबर क्या देखा था, 60 सेकंड देखा था, आपको याद होगा ये भी, ठीक है। ये सारी चीजें हमने देखी थी, गो थ्रू करी थी हमने, है ना। अच्छा, इसके अलावा इसके अलावा अब अगर बात करें कि सर इधर से इधर जाना हो या इधर से इधर जाना हो तो कैसे करें, तो उसके लिए कोई मेथड या कोई तरीका है तो उसको कहते हैं यूनिटरी मेथड, है ना। यूनिटरी मेथड से हम इधर से उधर या उधर से इधर आ सकते हैं। अब कैसे, कैसे सर, कैसे नहीं समझ में आया सर, कैसे बताओ तो सही थोड़ा सा। चलिए मैं कुछ एग्जाम्पल देखता हूं। तो जैसे कि फॉर एग्जाम्पल हमने 90 डिग्री, 45 डिग्री और 60 डिग्री, ये तीन चार एग्जाम्पल लेते हैं, और 30 डिग्री। तो वन बाय वन देखेंगे, जैसे कि 90 डिग्री और 60 डिग्री, 45 डिग्री और 30 डिग्री। इनको अगर मुझे रेडियन में कन्वर्ट करना हो तो मैं कैसे करूं? भाई समस्या तो है कि सर कैसे करें। तो देखो इसका एक तरीका क्या है, आप क्या करोगे, आप क्या करोगे, आपके पास 90 डिग्री है। अब ये रेडियन में कितना होता है नहीं पता, नहीं पता भाई। आपको तो ये पता है कि 1 डिग्री क्या होता है, 60 मिनट होता है। और अगर आप इस, इसकी बात कर रहे हो, वैसे तो यहां तो बाद में आएंगे, पहले तो हम इसकी बात कर रहे हैं ना। अगर मैं इसकी बात कर रहा हूं कि सर यहां से हम कैसे पता लगाएं कि कैसे क्या होता है, तो यार एक बात आओ, 1 डिग्री बराबर क्या निकलेगा, two pi by three sixty नहीं निकलेगा? चेक कर लो, two pi by three sixty radian नहीं तो निकलेगा। तो अगर मैं इसको 1 डिग्री में कन्वर्ट करना चाहूंगा तो कैसे कन्वर्ट करूंगा? इसको 1 डिग्री में कन्वर्ट करने के लिए मेरे को क्या करना होगा, मेरे पास 1 डिग्री का रिलेशन है भैया, क्या डिग्री का, 1 डिग्री का। 1 डिग्री बराबर मैंने देखा था कि 2 पाई अपॉन में 360 होता है, चेक कर लो, बिल्कुल होता है। अब मेरे को क्योंकि 90 डिग्री चाहिए था तो भैया मैं क्या करूँ, दोनों को 90 डिग्री से मल्टीप्लाई करूं, क्योंकि मेरे पास ये रिलेशन तो ऑलरेडी है, मैं ही जानता हूं। अब जब मैंने 90 से मल्टीप्लाई किया तो 90 डिग्री हो गया, और ये कितना हो गया, 2 pi by three sixty into ninety. Check कर लो, यही तो आएगा जी, बिल्कुल यही आएगा। तो भैया इसको जब मैंने काटने की कोशिश की तो 0 से 0 और 9 से 4 बारी में कट गया और ये 2 बारी में कट गया, तो 90 डिग्री इक्वल टू क्या निकल के आया बेटा, चेक कर लो, पाई बाय 2 रेडियन निकल के आ गया, पाई बाय 2 रेडियन निकल के आ गया। चेक कर लो भैया, ये डिग्री को रेडियन में ही तो देख रहा था मैं। तो आपको बात समझ में आई होगी कि भैया 90 डिग्री को पाई बाय 2 रेडियन भी कहते हैं जी बिल्कुल। सिमिलरली हम 60 डिग्री को कन्वर्ट करना सीखेंगे। तो 60 डिग्री को अगर मैं कन्वर्ट करूं तो मैं जानता हूं कि 1 डिग्री बराबर 2 पाई बाय 360 रेडियन होता है। डिग्री नहीं लिखेंगे यहां पे, ये रेडियन होता है, इतने रेडियन होता है ना, ओके। तो इतने रेडियन 1 डिग्री बराबर मेरे को क्या चाहिए 60 डिग्री, तो भैया मैं 60 से मल्टीप्लाई करूंगा दो बोथ साइड, तो 2 पाई, इसको यूनिटरी मेथड कहते हैं बेटा, है ना, इंटू 60। अब देखो सिक्स, सिक्स से 6 टाइम्स में और 2 से 3 टाइम्स में, यानी कि हमने देख लिया कि 60 डिग्री बराबर पाई बाय 3 रेडियन है। चेक कर लो मेरे बच्चों, चेक कर लो, I am sure आपको बात समझ में आ रही होगी। ओके चलिए थोड़ा सा आगे और बढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं, है ना। चलिए अभी कितना रह गया, 45 और 30 डिग्री का, है ना। तो 45 डिग्री के लिए देखते हैं। तो 45 डिग्री के लिए बेटा रिलेशन तो मेरे पे वही है, 1 degree equal to 2 pi by 360। Okay, तो 1 डिग्री ये क्या है, ये रेडियन है बेटा, डिग्री नहीं कहेंगे इसको, रेडियन कहेंगे। तो 1 डिग्री को अब मेरे को 45 से मल्टीप्लाई करना है, तो ये 45 डिग्री हो गया। तो जब 45 से मल्टीप्लाई किया तो कुछ आपको ऐसा मिला, तो 45 कितने टाइम्स में कटेगा? आ, नहीं पता तो नौ से काट दो, नौ पंजे पैंतालीस, नौ चौक छत्तीस, जीरो का जीरो और पाँच अट्ठे चालीस, आठ बारी में और दो से चार बारी में, यानी कि पाई बाय फोर चेक कर लो, 45 का पाई बाय फोर रेडियन निकल के आया है। और सिमिलरली 30 डिग्री का पाई बाय सिक्स निकलेगा। मैं बात जानता हूं बट आपको सिखा रहा हूं कि कैसे आपने कन्वर्ट करना है। तो हमारे पास रिलेशन वही है, one degree equal to two pi by three sixty radian. Okay, तो आपको 30 डिग्री चाहिए तो 30 से मल्टीप्लाई किया बोथ साइड, जब 1 से करेंगे तो 30 आएगा और two pi by three sixty into में 30, तो ये 0 और 3 से 12, ठीक है, तीन कम तीन दो नहीं छः और दो से छः बारी में मैंने कहा था ना पाई बाय सिक्स आएगा, तो 30 डिग्री इक्वल टू आ गया pi by six radian. Okay, तो I am sure यहां तक भी आपको कोई डाउट कोई परेशानी नहीं रही होगी, है ना। चलिए एक आध एग्जाम्पल और देखें अगर बुक में कुछ है तो। आ, वैसे तो बुक में कुछ नहीं है फिलहाल के लिए, तो हम एक काम कर सकते हैं आपके लिए। अच्छा, आपको एंगल पता चल गए हैं, एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज ये सब भी चीजें ठीक है। अब या फिलहाल एक काम कीजिए, नोट कीजिए फिर आगे। तो बच्चों जो इंट्रो था आपका 3.1 एक्सरसाइज का वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। अब इसमें सिर्फ ncert के कुछ एग्जाम्पल्स बचे हैं, that is example number 1 to 6, जिसको हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। बिकॉज ऑफ अगर इसी लेक्चर में कवर करते हैं तो बेटा जो वीडियो की लेंथ है वो बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाएगी, बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगी, लंबी हो जाएगी, कहने का मतलब यह है। तो बच्चों थोड़ा सा स्टूडेंट भी फिर लंबी लंबी वीडियो को देखना पसंद नहीं करता है, लंबे लंबे लेक्चर सुनना पसंद नहीं करता है, ठीक है। तो इसीलिए हम जो बचे हुए एग्जाम्पल हैं इस इंट्रो के, that is example number 1 to 6, उसको हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। बिफोर दैट मैं आपको ये कहना चाहता हूं कि अगर आप चाहो तो इस इंट्रो के बिहाफ पे जो हमने अभी तक का इंट्रो किया है एक्सरसाइज 3.1 का, उसके बिहाफ पे आप चाहो तो खुद से भी सेल्फ ट्राई कर सकते हो एग्जाम्पल 1 टू 6 को, और इतना ही नहीं आप एक्सरसाइज 3.1 को भी सेल्फ ट्राई कर सकते हो। तो बच्चों अभी तो बस मैं इतना ही कहना चाहूंगा और समय हो चुका है अब आपसे अलविदा कहने का। सो बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।